गौणी असंभवात असंभवात असंभव नहोंने के कारण वस्तृति गौणी मतलब गौणी है अथार्थ उसका कथन गौण रुप से है व्याक्या उस्तृति में कहा है कि बक्षन किये हुए तेज का जो सुक्समान से वाइकत रहोकर वाणी बनता है इससे यह सिद्ध होता है कि तेजस पदार्थ का सुक्समान से वाणी को बलबान बनता है क्योंकि इस रुति ने दिखाये हुए तेजस पदार्थों के सुक्समान से का ही ऐसा परिणाम बताया है इसलिए जिसके द्वारा ये खाया जाए उस इंद्रिय का तेजस तत्तों से पहले ही उत्पनोना सिद्ध हो जाता है इसी प्रकार वहाँ खाये हुए अनसे मन की और पिये हुए जल से प्राणों की उत्पत्ति बताईगी है परम्द प्राणों के बिना जलकाम पीना ही सिद्ध नहीं होगा फिर उससे प्राणों की उत्पत्ति कैसे सिद्ध होगी यता जैसे प्राणों का उपकारी होने से जल को गौनरुप से प्राणों की उत्पत्ति का हेत्तु कहा गया है वैसे ही वाक इंद्रिय का उपकारी होने से तेजस पदार्तों का वाक इंद्रियों की उत्पत्ति का है तो गौन रुप से ही कहा गया है इसलिए वह स्तुरूति गौणी है यथार्थ उसके द्वारा तेजादी तत्तों से वहा कादी इंद्रियों के उत्पत्ति का कथन गौण है यही मनना ठीके और ऐसा मान लेने पर सुरूतियों के वर्णन में कोई विरोध नहीं रह जाता है संबन प्रक्रान से उस्तुरूनी स्तुरूति का गौणत्व सिद्ध करते हैं स्तुरूति के द्वारा उन आकासादी तत्तों के पहले इंद्रियों की उत्पत्ति कहीं गई है तथा मुंदुक निश्यद में भी इंद्रियों के उत्पत्ति पांच भुतों से पहले बताए गई है इससे भी यही जिद्ध होता है कि आकासाधी तत्तों से इंद्रियों के उत्पत्ति नहीं हुई है अत्त तेज आदी तत्तों से वाक आदी की उत्पत्ति सुचित करने व तत्पुर्वक्त्वाद्वाचा हमलब वाणे की उत्पत्ति का वरणन तिनों तत्तों में उस ब्रह्म के प्रविष्ट होने के बाद है इसलिए तेज से उसकी उत्पत्ति सुचित करने वाले इस्तुरुती गौण है। व्याक्षा उस प्रकरण में ये कहा गया है कि उन्तिन तत्वरुप देवताओं में जीवात्मा के सहित प्रविष्ट होकर उस ब्रह्म ने नाम रुपार्त्मक जगत की रचना की। इस प्रकार वहां इन जगत की उत्पत्ति ब्रह्म के प्रवेश्पूरुवक बताई गई है इसलिए भी यही सिद्धवता है कि समस्त इंद्रियों के उत्पत्ति ब्रह्म से ही हुई है। तेज आदी तत्तों से नहीं यता तेज वानी की उत्पत्ति सुचित करने वाली सुर्ति का कथन कौन है। इस प्रकार इंद्रियों की उत्पत्ति भी उस ब्रह्म से ही होती है और वह पांच तत्तों से पहले ही हो जाती है। यह सिद्ध किया गया। अब जो सुरुतियों में कहीं तो प्राणों के नाम से सातनिंद्रियों की उत्पत्ति का वरणन किया गया है तथा कहीं मनसेट 11 इंद्रियों का वरणन है इनमें से कौन सा वर्णन ठीक है उसका निर्णई करने के लिए पूरवपक्स की उस्तापना करते होए प्रकरण अरम बकरते हैं इंद्रिया साथ हैं क्योंकि साथ ही ज्यात होती है तथा कहकर सुरुती में सब्तव पाद का प्राणों मरलब इंद्रियों के विशेशन रुप से प्रयोग किया है व्याख्या पूर्वपक्स का कथन है कि मुख्यद साथ इंद्रिया ही ज्यात होती है शुरुती ने जिन में साथ प्राण अथार्थब आँख कान नाक रसना त्वचार वाक और मन ये साथ इंद्रिया विचरती है वे लोग साथ है ऐसा कहकर इंद्रियों का सात्व विशेशन दिया है उससे यही सिद्ध होता है कि इंद्रिया साती है संबन अब सिद्धांदियों की और से उत्तर दिया जाता है किन्तु हाथ अदि अन्य इंद्रिया भी है इसलिए इस स्थिती में ऐसा नहीं कहना चाहिए कि इंद्रिया साथ ही है व्याख्या हाथ अदि हाथ पेर उपस्तों और गुदान अन्य चार इंद्रिया वर्णन भी पुरुवक्त सात इंद्रियों के साथ-साथ दूसरी सुरुतियों में सपस्ट आता है तथा प्रत्यक मनुष्य के कारिये में करन रूप से हस्ता आधी चारों इंद्रियों का प्रेयोग प्रद्यक्स उपलब्द है इसलिए ये नहीं कहा जा सकता कि इंद्रिया साती है तो जहां किसी अन्य उप्देश से केवल सातों का वरणन हो वहां भी इन चारों को अधिक समझ लेना चाहिए गिता में भी मनसहित ग्यारा इंद्रिया बताए गई है तथा ब्रुधार नियक में सुर्ती में भी दस इंद्रिया और एक मन इन ग्यारा का वरणन स्पास्ट सब्दों में किया गया है अतों इंद्रिया साथ नहीं ग्यारा है ये मानना चाहिए संबद इस प्रकार प्रसंग वस प्राप्त हुए संका का निराकरण करते हुए मनसहित ग्यारा सिद्ध करके पुना तत्वों की उत्पत्ति का वरणन करते है अनवच्चस तथा सुक्स्मभूत यानि तन्मात्रा भी उन परमेश्वर से ही उत्पन होती है व्याक्या जिस प्रकार इंद्रियों की उत्पत्ति परमेश्वर से होती है उसी प्रकार पांच भूतों पांच महाभूतों का जो सुक्स्मरूप है जिसको दूसरे दर्सन कारों ने परमाणों के नाम से कहा है तो था उपनिशदों में मात्रा के नाम से जिसका वरणन है वे भी परमेश्वर से ही उत्पन होते है क्योंकि वहाँ उसकी सिति उस परमेश्वर के आसरीद ही बताई गई है कुछ मानुबाओं का कहना है कि ये सुत्रा इंद्रियों का अणु परिमान सिद्ध करने के लिए कहा गया है किन्तु प्रसंग से ये ठीक मालूम नहीं होता वाक्त तो आप इंद्रियों को अणु नहीं कहा जा सकता क्योंकि वह सरीर के किसी एक देश में विद्वान पुरुषों को इस पर विचार करना चाहिए इंद्रियों को अणु बताने वाले व्याख्यकारों ने इस विशे में सुरुत्यों ददास्मुर्त्यों का कोई प्रमान भी उद्बृत नहीं किया है मुख्य प्राण भी उस परमात्म से उत्पन होता है व्याख्या जिसे प्राण नाम से कहीं जाने वाले इंद्रियों की अपिक्सा स्रेश्ट सिद्ध किया गया है जिसका प्राण अपान समान व्यान और उदान इन पाच नामों से वरणन किया जाता है वह मुख्य प्राण अभी इंद्रिय आदि की बाती उस परमेश्वर से ही उत्पन होता है। सुरुती भी उसका समर्थन करती है। संबन अब प्राण की स्वरुप का निराधार करने के लिए अगला प्रक्रण आरंब करते हैं। सुरुती में वर्णित मुख्य प्राण प्राण वायू तत्व और उसकी क्रिया नहीं है क्योंकि उन दोनों से अलग इसका वर्णन है। व्याख्या, सुरुती में जहां प्राण की उत्पत्ति का वर्णन आया है, वहां वायू की उत्पत्ति का वर्णन अगल अलग है। इन दोनों से भिन्न पदार्थे यही सिद्ध होता है। संबन यहां ही जिग्यासा होती है कि प्राण आदी वायुतत्वन नहीं है तो क्या जीवात्मा की बाती स्वत्तन त्रपदार्थे इस पर कहते हैं। किन्तु प्राण भी चक्सुवादी इंद्रियों की भाती जीवात्मा का उपकरण है क्योंकि उनी के साथ प्राणों और इंद्रियों की संबाद में इसका वर्णन किया गया है तो तो उसकी वाती यह जड़ भी है ही व्याख्या। चंदुक निशद में मुख्य प्राण की स्रेष्टता सुचित करने वाली एक कथा आती है जो इस प्रकार है। एक समय जब इंद्रिया परस्पर विवात करती हुई कहने लगी मैं स्रेष्ट हूँ मैं स्रेष्ट हूँ अंत में वे अन्या वे अपना न्याय कराने के लिए प्रजापती के पास गई वहाँ उन सब ने उससे पूछा वगवन हमें सर्वस्रेष्ट कौन है प्रजापती ने कहा तुम में से जिसके निकलने से सरीर मुर्दा हो जाए वही स्रेष्ट है सुनकर वाणी सरीर से बाहर निकली फिर चक्सु उसके बाद सोत्र इस प्रकार एक एक इंद्रिया के निकलने पर भी सरीर का काम चलता रहा अंत में जब मुख्य प्राण ने सरीर से बाहर नि कि तब प्राण सब्द वाच्य मन सहित सब इंद्रियों को अपने अपने स्तान से विचलित कर दिया ये देख में सब इंद्रिया गवराई और मुख्य प्राण से कहने लगी तुम ही हम सब सब में स्रेष्ठो तुम बाहर मत जाओ इस वरणन में जीवात्मा के मन और चक्सु अधी अन्य उपकरणों के साथ-साथ प्राण का वरणन आया है इससे ये सिद्ध होता है कि जिस प्रकार वे स्वतंत्र नहीं है जीवात्मा के अधिन है उसी प्रकार मुख्य प्राण भी उसके अधिन है इसलिए इंद्रिया निग्र भी बाती सास्त्रों में प्राण को निग्रह करने का भी उबदेश है तथा आधी सब्द से ये भी सुचित किया गया है कि इंद्रिया की बाती ये जड़ भी है तब जिवात्मा की बाती चेतन नहीं हो सकता संबन्ध यदि चक्सुवादी इंद्रियों की बाती प्राण भी किसी विश्य के अनुभव का द्वारत्वा किसी कारिय की सिद्धी में सायक होता तब तो इसको भी करण कहना ठीक था परमतु ऐसा नहीं देखा जाता सास्त्र में भी मन तथा दस इंद्रियों को ही प्रत्यकारिय में करण बताया गया है प्राण को नहीं यदि प्राण को करण माना जाए तो उसके लिए भी किसी ग्राहिय विशाई की कल्पना करने पड़ेगी इस संगा का निवारण करने के लिए कहते हैं निश्चे ही इंद्रियों की बहती विश्यों के उभोग में करण नहोंने के कारण उक्त दोसर नहीं है क्योंकि इसका करण होना कैसा है ये बात रुती स्वेम दिखाती है व्याख्या जिस प्रकार चक्सु आदी इंद्रिया रूप आदी विश्यों का ज्यान करने में करण है इस प्रकार, विशयों के उब्वोग में करणना होने पर भी उसको जिवात्मा के लिए करण मनने में कोई दोस्त नहीं है, क्योंकि उन सब इंद्रियों को प्राण ही दारण करता है, इस सरीर और इंद्रियों का पोशं भी प्राण ही करता है प्राण के सैन्योक से जिवात्मा एक सरीर को छोड़ कर दूसरे सरीर में जाता है इस प्रकार स्तृति में इसके करण भाव को दिखाया गया है इस प्रकरण के सिवा और भी जहाँ जहाँ मुख्य प्राण का प्रकरण आ गया है सभी जगह ऐसे ही बात कही गई है संबंद इतना ही नहीं अपितु स्थृति के द्वारा ये मन की भाती पाँच इंद्रियों वाला बताया गया है व्यक्य जिस प्रकार सुत्रा अधी इंद्रियों के रुप में मन की पाँच प्रवृत्या मानी गई है उसी प्रकार सुत्रिती ने इस मुख्य प्राण को भी पाँच वृत्य वाला बताया गया है प्राण, अपान, व्यान, समान और उदान ये भी उसकी पाँच वृत्या है इनके द्वारा ये अनिक प्रकार से जिवात्मा के उपयोग में आता है सुरूत्यों में इसकी वृत्यों का भिन्विन कारिय विस्तार पूरोग बताया गया है इसलिए भी प्राण को जिवात्मा का उपकरण मन्ना उचिती है संबन मुख्य प्राण के लक्षनों का प्रतिपादन करने के लिए नवे सुत्र से प्रक्रण अरंब करके 12 संत्र तक इसद्द किया गया कि प्राण जिवात्म तरथा वायू तत्व से वि बिन्न है मन और इंद्रियों को दारन करने के कारण ये भी जिवात्मा का उपकरण है सरीर में ये पांच प्रकार से विचरता हुआ शरीर को धारन करता है और उसमें क्रिया सक्ति का संचार करता है अब अगले सुत्र में इसके सुरुप का प्रतिपादन करके इस प्रक्रण को असमाप्त करते हैं ये चक्सु भी है व्याक्ष्य ये प्राणत्वा अपनी पांच प्रवृत्यों के द्वारा स्तुल रूप में उपलब्द होता है इसके सिवा ये अथार्थत सुक्स्म भी है ये अनुक कहने से ये भाव नहीं समझना चाहिए कि ये छोटे आकरवाला है इसकी सुक्स्मता को लक्सित कराने के लिए इससे अनुक कहा गया है सुक्स्म ओने के साथ ही ये परिच्छिन तत्वा है सुक्स्मता के कारण व्यापक ओने के वो पर भी सिमित है ये सब बाते भी प्रश्णों निश्द में तीसरे प्रश्ण के उत्तर में आ गई संबन्द छंदुप सुरुती में इजाच तेज प्रभूती तीन तत्वों से जगत की उत्तर्ति का वरणन किया गया है वहाँ उन तीनों का अधिश्टा ता देवता जिसको बताया गया है ये निर्णई करणने के लिए अगला प्रकरण अरंब किया जाता है चोति आदी तत्व जिसके अधिश्टान बताये गया है वह तो ब्रह्म ही है क्योंकि दूसरी जगह भी सुरुती के दौरा उसको अधिश्टाता बताया गया है व्यक्ख्या शुरुति में कहा गया है कि उस जगत करता परमदेव ने विचार किया कि मैं बहुत हो तब उसने तेज की रचना की फिर तेज ने विचार किया इत्यादी इन इस वरणन में जो तेज आदी तत्वों में विचार करने वाला उसका अधिश्टाता बताया गया है वो परमात्म क्योंकि तेत्रिय उपनिश्यद में कहा है कि जगत की रचना करके उसने उसमें जीवात्मा के साथ साथ प्रविश्ट किया इसलिए यह सिद्ध होता है कि परमेश्वर ने ही उन तक्तों में अधिष्टाता रुप से प्रविश्ट होकर विचार किया स्वतंद्र जड़ तक्तों ने नहीं सम्बन अब यहां ये जिग्यासा होती है कि यदि पर्भ्रम परमेशवर होई उन आका साधी तत्तों का अधिश्टाता है तब तो प्रत्यक सरीル का अधिश्टाता भी वही होगा जीवात्मा को सरीब का अधिश्टाता मनना भी उचिद नहीं होगा इस पर कहते हैं प्राणधारी जिवात्म के सहीद प्रवेश किया, ऐसा सुर्ती का कथन होने से यह दोस्त नहीं है. व्याख्या सुरुती में ये भी अवरणन आया है कि इन तीनों तत्वों को उत्पन करने के बाद उस प्रमदेव ने विचार किया मैं इस जीवात्मा के सहित इन तीनों देवत्ताओं में प्रविष्ट होकर नना रूपों को प्रगट करू इस कथन से ये सिद्ध होता है कि जीवात्मा के सहित परमात्मे ने उन तत्वों में प्रविष्ट होकर जगत का विष्टार किया इसी बरकार एत्रियोप निशद में पहले अध्या में जगत की उत्पत्ति का वरणन करते होए तीसरे खंड में ये बताया गया है कि जीवात्मा को सही योग देने के लिए जगत करदा परमैस्पर ने सजीव शरीर में प्रविष्ट किया तथा मुंडक और स्वेतास त्वर में इस्वर और जीव को दो पक्सियों की बाती एक ही सरीरुप प्रुक्स पर स्थित बताया गया है इसी प्रकार कठोक निशद में भी परमात्मा और जीवात्मा को रदेरुप गुरुवा में स्थित कहा गया है इन सब वरणनों से जिवात्मा और परमेश्वर इन दोनों का प्रत्यक सरीड में साथ साथ रहना सिद्ध होता है इसलिए जिवात्मा को सरीड का दिश्टाता मानने से किसी परकार का विरोध नहीं है संबन सुरुती में जीवत्त्तों की उत्पत्ती से पहले या पिछले भी जिवात्मा की उत्पत्ती का वरणन नहीं आया फिर उस परमेश्वर ने सहसा और ये विचार कैसे कर लिया कि इस जिवात्मा के सहिद मैं इन तक्तों में प्रवेस करूँ ऐसी जिग्यासा होने पर कहते हैं उस जीवात्मा की नित्यता प्रसिद्ध होने के कारण भी उसकी उत्पत्ति का वरणन करना उचीती है व्यक्या जीवात्मा को नित्य माना गया है शुष्टी में शुष्टी के समय शरीर की उत्पत्ती के साथ साथ गौन रुप से ही उसकी उत्पत्ती बताई गयी है वास्त में उसकी उत्पत्ति नहीं मानी गई है इसलिए पांच भूतों की उत्पत्ति के पहले या बाद उसकी उत्पत्ति नवतलाकर जो जीवात्मा के सहित परमिश्वर का सरी में प्रवेश्टोना कहा गया है वह उचिती है उसमें किसी प्रकार का विरोध नहीं है संबन सुरुति में प्राण के नाम से इंद्रियों का वरणत आया है इससे यह जान पड़ता है कि इंद्रिया मुख्य प्राण के ही कार्य है उसी की वुर्तिया है बिन्न तक्वन नहीं है अथ्वा ये अनुमान होता है कि चक्सु आधी की बाती मुख्य प्राण भी एक इंद्रिया है। उनी की जाती का पदार्थे ऐसी दसा में वास्तविक बात क्या है इसका निर्णे करने के लिए अगला प्रकरण अरंब किया जाता है। खक्सु आर जाता है।